इनमें से किस राजा के काल को तेलुगु साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं option A Raja Harishchandra, option B Raja Krishnadeva Raya, option C Raja Veer Narasimha, option D Raja Ram Rai. Answer दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी राजा कृष्णदेव राय। आज के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न साहित्य से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ को आदिकाल का प्रथम ग्रंथ माना गया है? आपके ऑप्शन हैं option A Harshacharita, option B Panduranga Mahatyam, option C Tolkappiyam या ऑप्शन डी पृथ्वीराज रासो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी पृथ्वीराज रासो, जिसकी रचना चंद्रबरदाई ने की थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे आधुनिक हिंदी साहित्य का पिता कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए भारतेंदु हरिश्चंद्र को, ऑप्शन बी हरिवंश राय बच्चन को, ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर को या ऑप्शन डी प्रताप नारायण सिंह को। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए भारतेंदु हरिश्चंद्र को आधुनिक हिंदी साहित्य का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रसिद्ध कवि को भारत का राष्ट्र कवि कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं option A Jaishankar Prasad, option B Maithili Sharan Gupt, option C Sant Raidas या ऑप्शन डी नागार्जुन। अपना आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मैथिली शरण गुप्त। इनको भारत का राष्ट्र कवि का दर्जा प्राप्त है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कवि को कन्नड़ वाल्मीकि भी कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए कवि नरहरि, ऑप्शन बी कवि पंप, ऑप्शन सी कवि पूर्ण, ऑप्शन डी कवि रन्न। आपको जिस भी प्रश्न का उत्तर पता है प्लीज़ उसे कमेंट कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कवि नरहरि। इनको कन्नड़ वाल्मीकि भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पंजाबी साहित्य का प्रथम कवि किसे माना गया है? आपके ऑप्शन हैं option A Fakir Mohan Senapati, option B Krishnadas Sharma, option C Baba Farid Shakarganj या ऑप्शन डी अभिनव गुप्त।
इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बाबा फरीद शंकरगंज। अगर एग्जाम के लिए प्रश्न आपको महत्वपूर्ण लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और आने वाली वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालों में बांटा गया है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए दो कालों में, ऑप्शन बी तीन कालों में, ऑप्शन सी चार कालों में या ऑप्शन डी छः कालों में। आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी चार कालों में, जिनके नाम है, पहला है आदिकाल, दूसरा है भक्तिकाल, तीसरा है रीतिकाल और चौथा है आधुनिक काल। अगला प्रश्न है, इनमें से किस काल में खड़ी बोली काव्य का विकास हुआ? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए आदिकाल में, ऑप्शन बी भक्तिकाल में, ऑप्शन सी रीतिकाल में या ऑप्शन डी आधुनिक काल में। अपना आंसर बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी आधुनिक काल में। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध कवि कबीरदास और सूरदास का संबंध हिंदी साहित्य के किस काल से है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए आदिकाल से, ऑप्शन बी भक्ति काल से, ऑप्शन सी रीति काल से या ऑप्शन डी आधुनिक काल से। अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी भक्ति काल से। इस क्यूज का लास्ट प्रश्न है, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो की गजलें किस भाषा में लिखी गई हैं? तो आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए उर्दू में, ऑप्शन बी फारसी में, ऑप्शन सी पंजाबी में या ऑप्शन डी कोंकण में। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए उर्दू भाषा में। अगर आपको क्यूज अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और आने वाली वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस बार पूरी मेहनत के साथ मन लगाकर पढ़ाई कीजिए और अपने एग्जाम को पास करने की पूरी पूरी कोशिश कीजिए। धन्यवाद।